परिचाए पिता जी, हमारे घर का दरवाजा कितना कमजोर और रूखा दिख रहा है? हाँ बेटे, ये दरवाजा आट से दस वर्श पुराना है किन्तु पिता जी, ये दरवाजा इतना कमजोर क्य으로 हो गया है? बेटे, ये संग्शारण के कारण हुआ है संग्शारण वो क्या होता है पिता जी? बेटे, संग्शारण वायो मंडल में उपस्थित नमी तथा अन्य कैसों की अभिक्रिया द्वारा धातूं को उनके अनैच्चिक योगिकों में रुपांतरित करने का मंद प्राक्रम है ये दर्वाजा लोहे से बना है तथा संग्शारण लोहे को शूरे निक्षेप में बदल देता है यही कारण है कि ये इतना पुराना तथा कमजोर दिख रहा है अच्छा पिता जी अब मुझे संग्शारण के बारे में पता चल गया है पिता जी क्या आप मुझे इसके बारे में और अधिक बता सकते हैं हाँ बेटे और अधिक जानने के लिए आज हम लोग वैदुत रसायन के बारे में अध्यान करेंगे उत्तेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वैदुत अबघटन को परिभाशित करना वैदुत अबघटन की क्रियाविधी का विशलेशन करना फैराडी के वैदुत अबघटन के नियम को समझना बैटरी को परिभाशित करना बैटरियों के प्रकारों को परिभाशित करना इधन सेल के बारे में जानना संग्शारण को परिभाशित करना जंग लगने के वैद्धुतिरा सायन सिध्धांत का विशलेशन करना और संग्शारण के रोक थाम की व्याख्या करना वैदुत अबघटन वैदुत अबघटन या इसके जलिये विलियन में वैदुत धारा की प्रवाह से होने वाले रासाइनिक अबघटन के प्राकरम को वैदुत अबघटन कहते हैं वैदुत अबघटनी सेल वो पात्र जिसमें वैदुत अबघटन का प्राक्रम संपन होता है वैदुत अबघटनी सेल कहलाता है इसमें एक वैदुत अबघटनी टैंक होता है जो किसी अचालक पदार्थ की बनी होती है वैदुत अबघटे द्रव अवस्था में या जलिये रूप में वैदुत अबघटी टैंक में लिया जाता है तथा इसमें दो इलेक्ट्रोनिक चालक निमजित होते हैं इलेक्ट्रोडों को दिश्ट धारा के स्रोज से संपर्कित कर दिया जाता है वैसे इलेक्ट्रोड जो बैटरी के रण सिरे से संपर्कित होता है कैथोड कहलाता है तथा बैटरी के धन सिरे से संपर्कित इलेक्ट्रोड एनोड कहलाता है वैद्वत अबघटन की क्रिया विधी जब किसी वैद्वत अबघट को किसी उचित विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाता है जब विद्वत धारा प्रवाहित की जाती है तो आयन आरोपित विभवांतर के प्रती अनुक्रिया करते हैं तथा विप्रीत आवेश वाले इलेक्टोडों की ओर गती करते हैं अता रिन आवेश कैथोड की ओर तथा धन आवेश एनोट की ओर चला जाता है अपने नियत इलेक्टोर्ट पर पहुंच कर आयन अपना आवेश त्याक कर उदासीन कन बनाते हैं रिन आवेश कैथोर्ट से इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं जबकि धना वेश एनोट को इलेक्ट्रोन प्रदान करते हैं अता एनोड पर आक्सी करण जबकि कैथोट पर अफकरण होदा है। वैदुत अबघटन के उत्पाद मुख्यता निम्नकारकों पर निर्भर करते हैं। वैदुत अबघट के पदार्थ की प्रकृति यदि वैदुत अबघटन वैदुत अबघट की द्रव अवस्था अथवा जलिये विलियन में होता है, तो इलक्टोडों पर निर्मित उत्पाद भिन्न होते हैं। वैदुत अबघट में प्रयुक्त इलक्टोडों के प्रकार। यदि प्रयुक्त इलक्टोड अक्रिय है तो ये अभिक्रिया में भाग नहीं लेता है या यदि इलक्टोड अभिक्रिया शील हों तो ये इलक्टोड अभिक्रिया में भाग लेता है तब वैदुत अभघटन के उत्पाद भिन होते हैं वैदुत अबघटन के उत्पाथ, वैदुत अबघटनी सेल में उपस्थित, विभिन आॉक्सी कारक एवं अपचायक स्पिशीज एवं उनके मानक इलेक्ट्रोड विभुवों पर निर्भर करते हैं जब कोई वैदुत रासायने कभी क्रिया, कति की ये रूप से इतने धीमे होती है कि ये घटित होता, कतित नहीं होता है, तो कुछ अधिरिक्त विभाव, जिसे अधी विभाव कहते हैं, ऐसे प्राकरम को घटित होने के लिए लगाना पड़ता है विलियन का सांदरन भी वैदुत अपघटन के उत्पात को प्रभावित करता है फैराडी के वैदुत अपघटन के नियम फैराडी के वैदुत अपघटन के प्रतम नियम किसी एलेक्ट्रोट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पदारफों की मात्रा वेदुत अबघटे, विलियन या गलित प्रवाहित, विद्धत धारा की मात्रा के समानोपाती होती है। हम जानते हैं कि Q बराबर IT है, M भी IT के सीधे समानुपाती होती है, इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है, M बराबर Z IT जहां Z पदार्थ का वैदुत रसायनिक तुल्यांक कहलाता है, किसी वैदुत अबघटे, गलित या विलियन से प्रवाहित, एक कुलॉम की विदुधारा से निक्षेपित या घुले पदार्थों की मात्रा को Z से परिभाशित करते हैं। प्रवियांक के दरफिमान के समानुपाती होती हैं। फैराडी के वैदुत अबघटन के नियम पर उधारण। चलिए फैराडी के वैदुत अबघटन के नियम पर एक उधारण लें। किसी धात्विक पात्र जिसका कुल प्रिष्ठ येक्षेत्रफल 900 वर्ग सेंटीमीटर है। पर 0.5 एंपियर की विद्ध धारा को दो घंडे तक प्रवाहित करने पर सिल्वर का विद्ध निक्षेपन होता है। निक्षेपित सिल्वर की मुटाई ग्याद कीजिए। चलिए इसका हल देखें। यहां दिया हुआ मान है ए पराबर 900 वर्ग सेंटीमीटर आई पराबर 0.5 एंपियर। हम जानते हैं कि निक्षेपित सिल्वर का द्रवेमान M पराबर ZIT से प्राप्त होता है। इन मानों को रखने पर हमें M पराबर 4.09 ग्राम घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है। हम जानते हैं कि V पराबर M बटा D इन मानों को रखने पर हमें V पराबर 0.3837 घं सेंटीमीटर प्राप्त होता है। मालने की निक्षेपित पदार्थ की मोटाई एक सेंटीमीटर है। हम जानते हैं कि एक्स बराबर वी बठा ए। इन मानों को रखने पर हमें एक्स बराबर 7.67 गुणा 10 की घात रिन 4 सेंटीमीटर प्राप्त होता है। धात्विक पातर पर निक्षेपित सिल्वर की मोटाई 7.67 गुणा 10 की घात रिन 4 सेंटीमीटर है। बैटरियां कोई बैटरी जिसका विद्धित उर्जा के सुरूत के रूप में प्रयोग होता है। मुलता एक विद्धित रासाइनिक सेल है। जिसमें रेडॉक्स अभिक्रिया की रासाइनिक उर्जा विद्धित उर्जा में रुपांतरित होती है। बैटरी श्रेडिं करम में चुड़े तू या तू से अधिक गेलवेनी सेलों की वेवस्था को प्रदशित करता है। बैटरी के आवश्य कुन हैं? इनकी आयू लंबी होनी चाहिए। बैटरी को हलका तथा सुसंबध होना चाहिए। ये पुना आवश्य करने योग के होनी चाहिए। प्रयोग में लाते समय इनकी वर्टता में अधिक परिवर्तन नहीं होना चाहिए। बैटरीयों के प्रकार विविदिव वैवसाईक बैटरीयों को व्रिहत रूप से दू प्रकारों में वर्गिक्रित करते हैं। प्रात्मिक बैटरियां प्रात्मिक बैटरियां लंबी अवधी के बाद रासाइनिक अभिक्रिया के रुख जाने से निश्क्रिये हो जाती हैं। इसे पुना आवेशित या पुना प्रयोग में नहीं लाया जा सकता है। उधारन के लिए शुष्क सेल तथा मर्कुरी सेल। संचायक बैटरियां संचायक बैटरी को निश्क्रिये होने के बाद दिश्ट धारा प्रवाहित कर पुना आवेशित किया जा सकता है। तथा बैटरी को बार बार प्रयोग में लाया जा सकता है। उधारण के लिए लेड संचाइक सेल, निकेल कैडमियम संचाइक सेल. शुष्क सेल, इस सेल में जिंक का बिलनाकार पात्र होता है, जो एनोड का ही कारिकरता है. इसका कैथोड कार्बन की छड़ होती है, जो चूनित MNO2 तथा कार्बन से घिरी होती है. इलेक्ट्रोडों के बीच का स्थान, अमोनियम क्लोराइड NH4Cl तथा ZNCl2 के नाम पेस से भरा होता है. बेहतर विद्ध संपर्ग के लिए ग्रिफाइट की छड़को पीतल की टूपी पहना दी जाती है, तथा बिलन को उपर से पिट्च से बंद कर दिया जाता है. जिंक को वायूमंड लिए ऑक्सीजन से सुरक्षा देने के लिए जिंक पात्र को कार्ट बोर्ट से ढग दिया जाता है. सेल का विभव लगभग 1.59 वोल्ट होता है. शुष्क सेलों का टॉर्चों, ट्रांजिस्टर, रेडियों, घडियों इत्यादी में उप्योग होता है. मर्कुरी सेल मर्कुरी सेल में जिंक मर्कुरी अमलगम का एनोड होता है, तथा HGO तथा कार्बन का पेस्ट कैथोर्ट का कार्य करता है. वेद्द अब घटे KOH तथा ZNO का एक पेस्ट है. वे अपने विसरजन के दोरान 1.35 वोल्ट का आचर विभव उत्पन करता है. इसके जीवन काल में सेल का विभव अचर रहता है, क्योंकि समक्री सेल अभिक्रिया में कोई भी ऐसा आयन नहीं होता है, जिसकी सांद्रता विलियन में होने के कारण सेल की संपून कारय अवधी में बदल सकती हो. मरक्री सेल का हिर्दय पेस मेकरों, घडियों, कैमरों, श्रवन यंद्रों इत्यादी में व्रहत पैमाने पर प्रयोग होता है. लेट संचायक बैटरी इसमें समानिता 6 वोल्टेक सेल श्रणी क्रम में जुड़े होते हैं. प्रतेक सेल में एनोड इस्पंजी लेट से बना होता है, तथा कैथोड लेट डाइयोक्साइड से भरा लेट का एक क्रिट है. वैदुत अब घटे H2SO4 का विलियन है, जो द्रविमान का 38 प्रतिशत होता है. बैटरी के डिस्चार्ज के तौरान अभिकरिया में सलफ्यूरिक अमल की खपत होती है, तथा जिसके परिणाम सरूप अमल का घनत्व गिरता है. जब विलियन का घनत्व 1.209 ग्राम प्रतिखन सेंटिमीटर के नीचे किरता है, तो बैटरी को रिचार्ज करने की जरूरत परती है. जब किसी बाहे दिश्ट धारस रोज से बैटरी को विद्ध उर्जा की आपूरती होती है, तो सेल विद्ध अब घटनी सेल की तरह कारे करता है. तथा रासाइनिक अभिक्रिया होती है, किन्तु इलेक्टरोड अभिक्रियाएं बैटरी के डिश्चार्ज के दौरान होने वाली अभिक्रिया के विपरेत अभिक्रिया करती है. सेल की धारा आउटपुट को बढ़ानी के लिए एनोड तथा कैठोड को एक आंतर क्रम से प्यवस्थित किया जाता है, तथा एक दूसरे से कुछालग पदार्थों के स्तरों से प्रथक कर दिया जाता है. प्रतेक वोल्टेक सेल में विपवान तर लगभग दो वोल्ट की होती है, जिससे आउटपुट बारा वोल्ट हो सके. बैटरी के छे सेल श्रिणी क्रम में जुड़े होते हैं. निकल, कैडमियम, सुंचाइक बैटरी इस प्रकार के सेल में एनूड कैडमियम का बना होता है. तथा कैथोड में धातू ग्रेट होती है, जिसमें निकल आकसाइड होता है. वैदुद अब खटे के ओएच काविलियन है. सेल की वोल्टेज लगभग 1.4 वोल्ट होती है. बैटरी के डिश्चार्ज के दौरान कोई गैसी उत्पात नहीं बनता है, तथा ठोस उत्पात बनता है, जो इलेक्ट्रोन से चिपके होते हैं, जिसे आविशन प्रक्रियाद्वारा पुना रूपांधरित कर लिया जाता है. इन सेलों को प्योग व्रहत रूप से इलेक्ट्रोनिक खड़ियों तथा केलकुलेट्रों में होता है. इन्धन सेल इन्धन सेल विद्ध रासाइनिक सेल है, जिसमें आक्सीक रित होने वाले पदार्थ वैद्ध अपखट्टे या इलेक्ट्रोनिक पदार्थ नहीं होते हैं, बलकि एक बाहता आपूर्ती करने वाले पदार्थ हैं, जिसका प्योग श्रामण यंत्र में इन्धन के रूप म में उरुपांद्रित करने की एक युगती है, हाइडोजन जैसे पारंपरिक इन्धन की नियंत्रित सतित आपूर्ती का ऑक्सीकरण एनोट पर तथा ऑक्सीजन जैसे देहन के पारंपरिक पोशक की आपूर्ती का अपचयन कैथोड पर होता है, सेल में जब तक हाइडोजन तथा ऑक्सीजन की आपूर्ती होती रहती है, सेल चलता रहता है। इधन सेल किसी प्रकार की प्रदूशन समस्याएं उत्वन्य नहीं करता है। संचारन संचारन वायु मंडल में उपस्थेद नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रिया द्वारा धातूं को उनके अनेचिक योगिकों में रुपांतरित करने का मंद्य प्राक्रम है। उधारन के लिए चांदी का पदरंग होना, लोहे में जंग लगना, कौपर पर हरी रंग का लेव चड़ना तथा लेट का अपनी चमक खोना। संग्शारन की दर को प्रभावित करने वाले कारक हैं धातूं की अभिक्रिया शीलिता, अशुद्धियों की उपस्थिती, भायू एवं नमी, धातूं में तनाव तथा वैद्वत अपखट्टी की उपस्थिती। जंग लगने के वैद्वत रासाइनिक सिध्धांत इस सिध्धांत के अनुसार लोहे के अशुद्ध सतह आक्सीजन तथा कारबन डायोकसाइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैद्वत रासाइनिक सेल की तरह वैवाहर करता है। इस प्रकार के सेल को संशारन सेल ही कहते हैं। शुद्ध लुहा एनोड की तरह तथा अशुद्ध सतह कैथोड की तरह वहवाहर करता है। नमी जिसमें ऑक्सीजन या कारबन डायोकसाइड खुले होते हैं। वैदुद अब घटे विलियन की तरह कारे करता है। एनोड पर आयरन परमाणों का आक्सी करान होता है। कैथोड पर ह की घाद धन आयन द्वारा इलेक्टरोन ग्रहन कर लिया जाता है। हाइटोजन परमाणों घुलित आक्सीजन को अपचैइद कर देता है। इस प्रकार उत्पन फेरस आयन जल से होकर आयरन की सतह पर पहुंचता है। और जहां इसका वायो मंड लिये आक्सीजन द्वारा फैरिक अवस्था में आक्सी करन होता है। जो जंग का निर्माण करता है। संग्शारन की रोक था। संग्शारन से धातूँं की सुरक्षा की कई विध्या हैं। इनमें से कुछ निम्न प्रकार के हैं। अवरोधक सुरक्षा। इस विध्य में एक अवरोधक फिल्म आयरन तथा वयू मंडल ऑक्सीजन तथा नमी के बीच रखी जाती है। उत्सर कुसुरक्षा। इस विध्य में आयरन सतह को किसी अधिक सक्रिय धातू की परस से आच्छादित कर देते हैं। टिन से आयरन का आच्छा देन। टिन बहुत कम विध्य धनात्मक होता है। तथा इसका वायू में संक्षारण नहीं होता है। जब टिन की परद को आयरन की सतह पर आरूपित किया जाता है, तो ये जंग के विरुद सुरक्षित होता है। विध्य सुरक्षा। लियुमिनियम से संपरकित किया जाता है। जंद विरूधी विल्यनों का उप्योग ये ख़ारिये फासफेट तथा ख़ारिये क्रुमेट के विल्यन है। विल्यनों की ख़ारिये प्रक्रिती H पिलस आईनों की उपलब्दधा को रोकती है। जो आईरन के उक्सीकरण को Fe2 प्लस में पूरा करता है। क्या आप जानते हैं? सामाने तापमान पर आईरन का नमी की अनुबस्तिधी में सही तरा से संक्षारण नहीं होता है। वैदुद अबखटन स्थाई रूप से बाल हटाने की एक मात्रविधी है, जिसे खाते एवं आशद प्रशासन ने मानिता प्रदान की है। सर्वु प्रथम बैटरी अले सेंद्रों वोल्टा ने 1798 इस्वी में बनाया। प्राकृतिक जल में संक्षारण की दर साधारण दातु की सतह पर जल की कती बढ़ने से बढ़ने की प्रवरित्ती हो दी है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं। वैदुत अपखटे या इसके जलिये विलियन में वैदुत धारा की प्रवासे होने वाले रासायनिक अपखटन के प्राक्रम को वैदुत अपखटन कहते हैं। जब किसी वैदुत अपखट को किसी विलाइक में घोला जाता है या द्रव अवस्था में लिया जाता है तो ये दो आवेशित कड़ों में तूटता है जो आयन कहलाते हैं। किसी इलेक्ट्रोट पर निक्षेपित, मुक्त या घुले पदार्थों की मात्रा वैदुत अपखट विलियन या गलित प्रवाहित विद्धारा की मात्रा के समानुपाती होती है। जब भिन भिन वैदुद अबखट से होकर विदुद धारा की समान मात्रा को प्रवाहित किया जाता है, तो इलेक्टोरों पर मुक्त पदार्थों की मात्राएं उनके रासायनिक तुल्यां के द्रविमान के समानुपाती होती हैं। बैटरी श्रेणी क्रम में जुड़े दो या तो से अधिक गेलवेनी सेलों की वैवस्था को प्रदशित करता है। संग्शार और वायू मंडल में उपस्थित, नमी तथा अन्य गैसों की अभिक्रिया द्वारा धातुओं को उनके अनेच्छिक योगिकों में रोपांतरित करने का मंद प्राक्रम है। लोहे के अशुद सतह आक्सीजन तथा कार्बन डायोकसाइड युक्त जल की उपस्थिती में लगू वैतुत रासाइनिक सेल की तरहा वैवहार करता है। इस प्रकार के सेल को संग्शार और सेल भी कहते हैं।